नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरी नई वीडियो में। इस वीडियो में हम जानेंगे lok sabha के बारे में। lok sabha क्या होती है, lok sabha में कितने सदस्य होते हैं, lok sabha का कार्यकाल कितना होता है और lok sabha के स्पीकर के कार्यों को समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। जैसा कि हमें पता है, पार्लियामेंट दो सदनों से मिलकर बना है। अपर हाउस यानी ऊपरी सदन जो कि हमारी राज्यसभा होती है, lok sabha यानी हाउसेज ऑफ पीपल पार्लियामेंट का लोअर हाउस यानी निचला सदन कहलाता है। lok sabha के मेंबर्स का चुनाव भारत के बालिग नागरिक जिनकी आयु 18 वर्ष से अधिक है डायरेक्ट इलेक्शन द्वारा चुनते हैं। अब ये जानते हैं कि lok sabha को lok sabha यानी हाउसेज ऑफ पीपल क्यों कहते हैं। ये इसलिए क्योंकि lok sabha के सदस्यों का चयन स्वयं भारत के लोग करते हैं, इसलिए इसे lok sabha कहा जाता है, यानी लोगों द्वारा चयन की गई सभा। इसी प्रकार राज्यसभा को राज्यसभा यानी हाउसेज ऑफ स्टेट लेजिस्लेचर क्यों कहते हैं? ये इसलिए क्योंकि इनका चुनाव राज्यों एवं संघ के एमएलए द्वारा होता है। अब समझते हैं lok sabha के सदस्यों के बारे में। lok sabha में टोटल टोटल मेंबर्स 552 होते हैं, जिसमें से 530 मेंबर्स राज्यों से चुने जाते हैं और 20 मेंबर्स यूनियन टेरिटरीज से चुने जाते हैं। बाकी बचे दो सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से करते हैं। जिस भी पॉलिटिकल पार्टी के पास lok sabha की अधिक सीटें होती हैं वह अपनी सरकार बनाती है। यदि दो या दो से अधिक पार्टियां गठबंधन कर लें और वोटों को मिला लें तो वह भी अपनी सम्मिलित सरकार बना सकते हैं। उदाहरण के लिए यदि पार्टी ए को सर्वाधिक वोट मिले हैं और पार्टी बी और सी के वोट मिलाकर पार्टी ए से अधिक हो रहे हैं, तो यदि पार्टी बी और सी चाहें तो अपने वोट सम्मिलित करके अपनी सम्मिलित सरकार बना सकते हैं। इसी प्रकार की सरकार महाराष्ट्र में देखने को मिलती है, जहां सर्वाधिक वोट बीजेपी के थे, परंतु एनसीपी, शिवसेना और कांग्रेस ने गठबंधन कर अपने वोटों को मिला लिया और अपनी सम्मिलित सरकार बना ली। तो चलिए अब जानते हैं lok sabha के कार्यकाल के बारे में। सामान्यतः lok sabha का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, परंतु यदि कोई सरकार अपनी मेजोरिटी साबित करने में असफल हो जाती है तो राष्ट्रपति lok sabha को भंग कर देते हैं और दोबारा चुनाव कराए जाते हैं। इसको हम मध्य प्रदेश की घटना से समझते हैं, जहां इंडियन नेशनल कांग्रेस कम की सरकार थी, जिनके चीफ मिनिस्टर कमलनाथ जी थे, के एमएलए बीजेपी में शामिल हो गए, जिससे कमलनाथ सरकार ने अपनी मेजोरिटी यानी बहुमत खो दिया और उनकी सरकार डिसॉल्व हो गई तथा बीजेपी के पास बहुमत आ जाने से बीजेपी ने अपनी सरकार बना ली। प्राइम मिनिस्टर की सलाह और रिक्वेस्ट पर भी lok sabha को राष्ट्रपति भंग कर सकते हैं।
तो चलिए अब हम जानते हैं सरकार बनती कैसे है। जहाँ तक मुझे पता है, आप सब इसमें ज़रूर कंफ्यूज होते होंगे कि lok sabha के चुनाव में ये एम पीज़ चुने जाते हैं और चीफ मिनिस्टर के चुनाव में एम एल एस का चुनाव होता है। ये चक्कर क्या है? तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जो वोट हम डालते हैं वह डायरेक्ट किसी एक प्रत्याशी को नहीं जाते, बल्कि हर पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो उस पार्टी का प्रतिनिधित्व करते हैं और अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी से चुनाव लड़ते हैं। स्टेट वाले चुनाव में एमएलए यानी member of state legislative assembly का चुनाव होता है। प्रधानमंत्री के चुनाव में एमपीज़ यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुने जाते हैं। ये अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी से चुने जाते हैं तथा ये एमएलएस और एमपीज़ ही सरकार बनाने में सहायक होते हैं। जिस, जिसका समर्थन अधिक एमपीज़ और एमएलएस करते हैं, वह पार्टी चुनाव जीत जाती है और अपनी सरकार बना लेती है। यदि सरकार बनने के बाद भी एमपीज़ या एमएलएस बनी हुई सरकार से अपना समर्थन वापस ले लें तो वह सरकार डिसॉल्व हो जाती है। तो चलिए अब हम जानेंगे lok sabha के सभापति यानी lok sabha के स्पीकर के बारे में। lok sabha के स्पीकर lok sabha को सुचारू ढंग से संचालित करने का कार्य करते हैं। Lok Sabha speaker member of parliament से ही चुने जाते हैं। lok sabha के स्पीकर सभी एमपीज़ की बातों को सुनते हैं और ये निर्धारित करते हैं कि lok sabha का संचालन अनुशासन पूर्वक चले। यदि फिर भी कोई एमपी lok sabha में अनुशासनहीनता करता है तो lok sabha के स्पीकर उसे सदन से बाहर जाने को कह सकते हैं। यदि वह फिर भी नहीं मानता तो मार्शल द्वारा उन्हें ज़बरदस्ती निकाल दिया जाता है। अनुशासनहीनता करने वाले सांसद को कुछ दिनों के लिए स्पीकर सस्पेंड भी कर सकते हैं, जिससे वह lok sabha में भाग लेने से वंचित हो जाता है उतने दिनों के लिए जितने दिनों के लिए उसे सस्पेंड किया गया हो। तो दोस्तों, ये थी lok sabha के बारे में कुछ जानकारी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और सब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी जय भारत।